परिचय। एक दिन सोनिया के दादाजी ने सोनिया को दो चॉकलेटें दी और कहा, सोनिया, बड़ी चॉकलेट तुम्हारे लिए है और छोटी चॉकलेट तुम्हारे छोटे भाई के लिए है। अब सोनिया बता नहीं पा रही थी कि उनमें से बड़ी चॉकलेट कौन सी है। इसलिए उसने अपने दादाजी से पूछा कि कौन सी चॉकलेट उसे खानी चाहिए और कौन सी अपने छोटे भाई को देनी चाहिए। दोस्तों, क्या आप ये बताने में सोनिया की मदद करेंगे कि कौन सी चॉकलेट बड़ी है और कौन सी छोटी? आइए मिलकर इस पाठ परिमाप और क्षेत्रफल में ऐसे प्रश्नों के उत्तर ढूंढें। आओ सीखें। क्षेत्रफल और परिमाप को परिभाषित करना। वर्गाकार और आयताकार आकृतियों के क्षेत्रफल और परिमाप की गणना करना। क्षेत्रफल की गणना की इकाई बताना। क्षेत्रफल और परिमाप को परिभाषित करना। दोस्तों, हम वर्ग और आयत जैसी बंद आकृतियों के बारे में पहले ही से जानते हैं। उदाहरण स्वरूप, यह चार्ट पेपर आयताकार है, जबकि शतरंज की बिसात वर्गाकार है। ऐसी गणितीय आकृतियों के क्षेत्रफल और परिमाप की गणना किस प्रकार की जा सकती है? किसी बंद आकृति द्वारा घेरे गए तल के माप को उसका क्षेत्रफल कहते हैं। किसी बंद आकृति के बाहरी घेरे की लंबाई को परिमाप कहते हैं। आओ, वर्ग और आयत का क्षेत्रफल और परिमाप मापने की विधि जानें। वर्गों की गिनती करके क्षेत्रफल प्राप्त करना। दोस्तों, हमारे पास दो चॉकलेटें हैं। आइए जानें कि कौन सी बड़ी है और कौन सी छोटी है। हम एक सेंटीमीटर वाले चौकोर चॉकलेट के टुकड़े का सहारा लेंगे। चॉकलेट ए की लंबाई पाँच सेंटीमीटर है, अतः पाँच वर्गाकार टुकड़े इसकी लंबाई के बराबर में रखे जा सकते हैं। इस चॉकलेट की चौड़ाई दो सेंटीमीटर है, अतः इसकी चौड़ाई के बराबर में दो वर्गाकार टुकड़े रखे जा सकते हैं। इस प्रकार कुल दस वर्गाकार टुकड़ों को इसके ऊपर रखा जा सकता है। अतः चॉकलेट ए का क्षेत्रफल 10 वर्ग सेंटीमीटर है।
वर्गों की गिनती करके क्षेत्रफल ज्ञात करना। आइए अब चॉकलेट बी का क्षेत्रफल ज्ञात करें। चॉकलेट बी की लंबाई चार सेंटीमीटर है और इसकी चौड़ाई तीन सेंटीमीटर है। अतः इसकी लंबाई के बराबर में चार वर्गाकार टुकड़े रखे जा सकते हैं और इसकी चौड़ाई के बराबर में तीन वर्गाकार टुकड़े रखे जा सकते हैं। कुल मिलाकर बारह वर्गाकार टुकड़े इस पर रखे जा सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि इसका क्षेत्रफल क्या होगा? बहुत आसान है। इसका क्षेत्रफल 12 वर्ग सेंटीमीटर होगा। अतः चॉकलेट ए और चॉकलेट बी में चॉकलेट बी आकार में बड़ी है। क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र। हमने चॉकलेट बी पर रखे कुल वर्गाकार टुकड़ों को गिनकर उसका क्षेत्रफल ज्ञात कर लिया है। साथ ही हम क्षेत्रफल की गणना लंबाई और चौड़ाई के बराबर रखे टुकड़ों की संख्या को गुणा करके भी ज्ञात कर सकते हैं। अतः क्षेत्रफल लंबाई और चौड़ाई के गुणनफल के बराबर होता है। इस सूत्र का प्रयोग हम विभिन्न आकार के विभिन्न गणितीय आकृतियों का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए कर सकते हैं। क्षेत्रफल ज्ञात करके हम तुलना द्वारा जान सकते हैं कि कौन सी आकृति ज़्यादा तल घेरती है। परिमाप ज्ञात करने का सूत्र। यह कमरा 900 सेंटीमीटर लंबा है और 550 सेंटीमीटर चौड़ा है। रोहन कमरे के फर्श की टाइल्स बदलना चाहता है। यदि टाइल्स की हर भुजा 10 सेंटीमीटर की है तो उसे कितने टाइल्स की ज़रूरत होगी? क्षेत्रफल का प्रयोग। आइए कमरे का क्षेत्रफल ज्ञात करें। कमरे का क्षेत्रफल उसकी लंबाई और चौड़ाई का गुणनफल होगा। यह चार लाख पचानवे हज़ार वर्ग सेंटीमीटर के बराबर है। आइए अब टाइल का क्षेत्रफल ज्ञात करें। टाइल का क्षेत्रफल 10 गुणा दस होगा। यह 100 वर्ग सेंटीमीटर के बराबर है। हम कमरे के क्षेत्रफल को टाइल के क्षेत्रफल से भाग देकर जान सकते हैं कि हमें कितनी टाइलों की ज़रूरत होगी। अतः ज़रूरत की टाइलों की कुल संख्या होगी चार हज़ार नौ सौ पचास।
भिन्न आकार, समान क्षेत्रफल। इस पोस्ट कार्ड को देखो, इसका क्षेत्रफल 15 वर्ग सेंटीमीटर के बराबर है। इस बेल्ट का क्षेत्रफल क्या होगा? यह भी 15 वर्ग सेंटीमीटर के बराबर है। पोस्ट कार्ड और बेल्ट दोनों का क्षेत्रफल एक है, लेकिन उनका आकार भिन्न है। इनका परिमाप क्या होगा? क्या इनका परिमाप भी समान है? आइए ज्ञात करते हैं। समान क्षेत्रफल, भिन्न परिमाप। पोस्ट कार्ड का परिमाप 16 वर्ग सेंटीमीटर के बराबर है, जबकि बेल्ट का परिमाप 32 वर्ग सेंटीमीटर के बराबर है। अतः समान क्षेत्रफल की चीज़ें अलग-अलग आकार ले सकती हैं। ऐसी वस्तुओं का परिमाप समान या भिन्न हो सकता है। क्षेत्रफल की इकाई। 10 मीटर की भुजा वाले एक वर्गाकार कमरे में कितने बच्चे खड़े हो सकते हैं? और 10 किलोमीटर की लंबाई वाले एक वर्गाकार खेल के मैदान में कितने बच्चे खड़े हो सकते हैं? यह स्पष्ट है कि खेल के मैदान में ज़्यादा बच्चे आराम से खड़े किए जा सकते हैं। कमरे का क्षेत्रफल 100 वर्ग मीटर के बराबर है, जबकि खेल के मैदान का क्षेत्रफल 100 वर्ग किलोमीटर है। अतः क्षेत्रफल मापने के लिए वर्ग किलोमीटर वर्ग मीटर से माप की बड़ी इकाई है। वर्ग का परिमाप बराबर है चार गुणा भुजा। आयत का परिमाप बराबर है दो गुणा लंबाई जमा चौड़ाई। क्षेत्रफल मापने की इकाई वर्ग सेंटीमीटर, वर्ग मीटर और वर्ग किलोमीटर होती है।